आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, chemistry, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question है in how many pairs the second compound react faster than the first in S N one reaction with O H minus. ठीक है, ये सारे जो मॉलिक्यूल एल्किल हैलाइड गिवन है इसका एस एन वन रिएक्शन कराना है ओ एच के साथ में। तो एस एन वन रिएक्शन है, एस एन वन रिएक्शन है तो इससे हमें ये क्या पता चलता है, S N one reaction will depend on stability of carbocation. Carbocation की स्टेबिलिटी पर डिपेंड करता है। तो जितना ज़्यादा स्टेबल कार्बोकेटायन होगा, more stable the carbocation, more will be faster rate of reaction. Reaction की जो रेट होगी वो और ज़्यादा फास्टर होगी। तो डिपेंड किस पे करता है, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन। तो अगर हम देखें, अगर हम सी एल को यहाँ से रिमूव कर दें तो यहाँ पर जो कार्बोकेटायन बनेगा इसको हम बना के देख लेते हैं। फर्स्ट में अगर हम सी एल को रिमूव करते हैं तो यहाँ पर कार्बोकेटायन बनेगा ये, एंड सेकंड पेयर, सेकंड जो है उसमें अगर हम रिमूव करते हैं तो यहाँ पे कार्बोकेटायन बनेगा ये। अगर इन दोनों में हम देखें तो ये है टू डिग्री कार्बोकेटायन एंड ये है वन डिग्री कार्बोकेटायन। तो इसमें बोला है कि कौन सा, ऐसा कौन सा पेयर है जिसमें सेकंड जो कंपाउंड है वो फास्टर रेट देगा। तो टू डिग्री फास्टर देगा, तो ऐसा ये पेयर तो नहीं है कि आपका सेकंड वाला फास्टर दे रहा है, ठीक है, क्योंकि पहला वाला फास्टर रेट दे रहा है, क्योंकि टू डिग्री कार्बोकेटायन है तो मोर स्टेबल। अगर हम सेकंड देखें, सेकंड जो कंपाउंड है C H three I, second is C H three I and C H three B R, ठीक है। इसमें अगर हम देखें तो ये है आपका टू पी ऑर्बिटल में बिलोंग करता है कार्बन, एंड यहाँ पे अगर हम देखें fluorine two P, chlorine three P and bromine four P orbital, and ये हो गया फाइव पी ऑर्बिटल। तो अगर हम इसकी बॉन्डिंग देखें तो टू पी फाइव पी की ओवरलैपिंग है और टू पी फोर पी की ओवरलैपिंग है। तो इन दोनों के कंपैरिजन में ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बॉन्ड कौन सा है, कंपैरेटिवली मोर स्ट्रॉन्गर। जब मोर स्ट्रॉन्गर है ये तो लेस आ, इसको हम कह सकते हैं कि ईजिली ब्रोक नहीं होगा, easily not broken, hence slower rate, यानी इसकी फास्टर हो जाएगी, फास्टर रेट फर्स्ट वाले की। क्यों फास्टर होगी? तो ये एक रीज़न है कि आपका two P five P overlap है, ओवरलैपिंग अच्छी नहीं, बॉन्डिंग अच्छी नहीं है, तो ये ईजिली ब्रेक करेगा, ईजिली ब्रेक करेगा यानी कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन जल-, जल्दी होगा, एंड जल्दी होगा तो रेट फास्टर हो जाएगी। ठीक है, अब थर्ड देख लेते हैं। थर्ड हमारे पास कंपाउंड है कार्बन जिस पे तीन सी एच थ्री अटैच्ड हैं, C H three, C H three, B R. Next है एक कार्बन जिस पे दो सी एच थ्री अटैच्ड हैं और एक हाइड्रोजन है एंड बी आर। तो जब बी आर रिमूव होगा, ठीक है, इसको बी आर को हमने रिमूव कर दिया तो कौन सा कार्बोकेटाइन फॉर्म होता है? ये जो कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा वो थ्री डिग्री होगा एंड ये कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा टू डिग्री होगा। तो ये फिर से मोर स्टेबल हो जाएगा, मोर स्टेबल हो जाएगा एंड ये less stable, less stable hence rate slower. तो इसमें फिर से रेट स्लोअर हो जाएगी। तो अभी तक हमें ऐसा कोई पेयर मिला नहीं है जिसमें सेकंड का रेट फास्टर हो, ठीक है, उस पेयर में। अच्छा, फोर्थ, फोर्थ जो क्वेश्चन है वो कहता है यहाँ पर आपका कार्बोकेटाइन बनेगा एंड नेक्स्ट में आपका कार्बोकेटाइन यहाँ पे बनेगा। तो यहाँ अगर हम देखें तो ये है टू डिग्री कार्बोकेटाइन एंड यहाँ अगर हम देखें तो, तो ये है थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन। इसका मतलब रेट फास्ट हो जाएगी इसमें। तो हमें अभी ये फ़िलहाल एक मिला है पेयर जिसमें कि सेकंड वाले कंपाउंड की रेट फास्टर होगी फर्स्ट से। लास्ट हमारे पास है फिफ्थ वाला। फिफ्थ है आपके C H three C L and C H C H three and C H three, ठीक है। अब यहाँ से सी एल रिमूव होगा तो ये है आपका ज़ीरो डिग्री, क्योंकि ये जो कार्बन है किसी भी कार्बन से अटैच नहीं है, एंड ये कार्बन टू डिग्री होगा क्योंकि ये टू डिग्री कार्बन से अटैच है, दो कार्बन से अटैच है टू डिग्री एंड एक भी कार्बन से अटैच नहीं है तो ज़ीरो डिग्री। अगर एक कार्बन से अटैच होता है तो वन डिग्री बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये जो है रेट फास्ट हो जाएगी सेकेंड वाले की, because, because two degree will be more stable than zero degree carbon.
कार्बन या कार्बोनियम आयन, कार्बोकेटायन को कार्बोनियम आयन भी बोलते हैं। तो अभी हमारे पास दो रिएक्शंस मिल गए हैं, कौन कौन से, fourth and fifth. Fourth and fifth have faster rate of second compound compound.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।